तासिल सदर बस्ती के लेकपालों की गुंड़ई आई सामने सिकायद करता को तासिल केंपस में दोड़ा दोड़ा कर पीटा तो सिकायद करता ने मुक राजस अधिकारी से की सिकायद? जी आपको बता दे उत्तर प्रदेश के बस्ती तासिल सदर के लेकपालों की गुंड़ई सामने आई है चहां पे एक सिकायद करता को दोड़ा दोड़ा कर पीटा गया है जिसको लेकर के सिकायद करता अनिल कुमार पांडे ने आज मुक राजस अधिकारी को लिखी सिकायदी पत्र देकर के नियाय का गुहा लगाया है शिकायदी पत्र में अनिल कुमार पांडे ने बताया कि मेरे द्वारा गुलहरिया सिर्मा तथा को रूवं के ग्राम समाज की भूम की सुरच्छा के सम्मन्द में जिला अधिकारी योव मानियो मुक मंत्री को जनता-धर्शन के म रात्नापत्र के शंबंद में प्रवारी राजस निर्चेक स्री अजय बक्सी जाच कर रहे हैं। उहीं पर उपजिला अधिकारी महोदेद्वारा अजय बक्सी को जल्द जाच रिपोर्ट प्रस्तुत करने को कहा गया। इससे अजय बक्सी हमसे नराज हो गए, वहीं उच अधिकारी के पास क्यों चले गए, जिसकी जानकारी के लिए अजय बक्सी लेकपाल जो प्रवारी राजस निर्चेक के रूप में कारत है। जानकारी का रहा था कि अचानक स्री अजय बक्सी प्रभारी राजस निरच्यक और सब्ध का प्रियोग करते हुए गाली देने लगे। तासिल परस्थ में उपश्तित लेकपाल संग के अनिल कुमार पांडे ने बताया कि मुझे बुरी तरह से लाद घुसायों असोक्तिवा लेकपाल संग के अध्यश द्वारा डंडा से पीटा गया और लोगों के द्वारा बीच बचाओ किया गया तब जाकर हम प्राथी की जान पची इसके बाद इन लोगों के द्वारा मुझे धमकी दिया गया कि अगर HDM से सिकायत करोगे तो जान से मार दूंगा। लेकपाल है आए दिन गाली गलोज करके लोगों से बाते करता रहता है लगबग 20 बरसों से सदा ताशेल में अपने प्रभाव से कादत है वहें पर प्रभारी राजस निरच्छाक असोग बक्सी ग्राम शमाज की शंपत के अत्कमड करता से अनुचित लाब लेकर हम प्रा लेकपाल प्रभारी राजस निरचक और असोग तीवारी वे अन दो अन लेकपाल द्वारा मारने पिटने का एगिनावना कार किया गया है जिसको लेकर के उच अधिकारियों से अनिल कुमार पांडे ने सिकायद किया है आपको बता दे आईये क्या कुछ करते हैं अनिल कु इल कि वारी जी से वby दे घृमारे बर गाया है कि हमने ग्राम सभाती बन्जर दून के लिए उसके बाद शले हो रहा है उसके राज़ा करने जा तो बावत मैं थ्यच्काश बेंगित और जन्वरी चिले करके सब और जून लग गया तो मोबाइल पर रहा दिखाने लगा जो हमारा मुख्रमंत्री जन्ता दर्शन का मामला था तो मैं तहसीन मैं आया अपने कांगो साथ से मिलने के लिए कि इसमें इस परकर्ण पर मेरे क्या हो रहा हुआ है जानकारी लेने के लिए संजयोग से हमारे प्रभारी राजस्निशक अजय बक्षी जी है अजय बक्षी जी से मैंने पूछा कि सब इसमेरे मेरे प्राथना पत्वों पर क्या करवाई कि लिए तो उन्होंने कहा कि तुम कोई करवाही नहीं करूँगा तुम मेरा क्या उखार सपाड़ दोगए तो हमको यह लगा कि यह भिलोधी से मिल गए हैं और भिलोधी से मिलके अपना अन्पित लाव लेकर देंगे हैं यह सम्मिली भगत से इस प्रकार की भासा का प्रियूख कर रहा है तो हमने कहा अगर आप यह चीज नहीं करते हैं तो हम चलके HDM साब से मिलते हैं सर्मा एडिया, HDM साब के पास गया उन्से मैंने शिकायक की उन्होंने कहा कि ठीक है आपके मामले का निस्तारण कराया जा रहा है और अभी हम बक्सी को बुला के आदेशित कर लेते हैं कि आपके मामले पर ठीक रिस्का निस्तारण कराया रहा है उसके बाद बक्सी जी बुलाए गए और बक्सी ने हमें अस्वासन दिया कि कल आप मेरे पास आओ कल जिस दिनी अगटना हुए और मैं आपके मामले का निस्तारण कर दूँगा HDM साब में आदेश कर दिया हम आए और आते ही बक्सी जी और अन्य लेकपाल मेरे ऊपर तूट पड़े और मुझे लाद भूसे दंडे से मारा पीटा गया किसने किसने मारा मुझ को ऐसोग तिवारी जो यह लेकपाल सहन के अध्यक्त हैं उन्होंने मारा कि measured जो लोग अपाल आः और प्रभाईश्य राज्ड सुन्रीक्सक भी है उन्होंने भी निरी तरह मुझे मारा पीटा और जिया लाल जी ने मुझे मारा पीटा उएक्ता इसे और हिरावाम जी मुह की यह मुझे प्रक्लाए नहीं की गई तो परटिर लेकिन वार और तवाग धैक्ट भी है और इनके दबाव में कहीं मेरा कहीं चुना नहीं जा रहा है। मैं बहुत ही असहाय हूं अगर मेरा नहीं चुना गया तो ऐसी इस ठीती में गरीबों को न्याय नहीं मिल पाएगा। ठीक ठीक बस मेरा यही का ठीक परेगे।